ज्योतिरादित्य सिंधिया की कट्टर समर्थक इमरती देवी मास्क को लेकर बरत रही लापरवाही के चलते सिंधिया की नाराज़गी का शिकार हो गईं। सिंधिया की नाराज़गी को देखकर इमरती देवी ने कान पकड़कर हाथ जोड़कर सिंधिया से माफ़ी भी मांगी। दरअसल केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ग्वालियर पहुँचे थे। यहाँ उन्होंने मोती महल में अधिकारियों की बैठक ली। इसके बाद जब वे बैठक से बाहर निकले तो उन्होंने लघु उद्योग निगम के अध्यक्ष इमरती देवी को उनके मास्क के लिए टोक दिया। इमरती देवी ने जो मास्क लगाया हुआ था उसके बारे में टोकते हुए सिंधिया ने कहा कि यह मास्क ठीक नहीं है, आपको ऐसा दूसरा मास्क पहनना चाहिए। ये बात सुनकर इमरती देवी समझ गई कि ज्योतिरादित्य सिंधिया उनके मास्क को लेकर नाराज़ हैं। उन्होंने तुरंत ही ज्योतिरादित्य सिंधिया के सामने अपने दोनों कान पकड़कर माफ़ी मांग ली और हाथ भी जोड़ लिए। दरअसल बताया ये भी जा रहा है कि पिछले दिनों दतिया में इमरती देवी ने आम आदमी पार्टी द्वारा दिए गए मास्क को उनके सामने ही तुरंत कार से बाहर सड़क पर फेंक दिया था। इस खबर ने मीडिया में जमकर सुर्खियाँ भी बटोरी थी। इमरती देवी द्वारा मास्क को फेंके जाने की जानकारी सिंधिया को लगी तो सिंधिया ने इस पर अपनी नाराज़गी भी ज़ाहिर की और यही नाराज़गी ग्वालियर में एक बार फिर से देखने को मिल गई। लेकिन इमरती देवी ने बिना कोई मौका गवाए तुरंत सिंधिया से माफ़ी मांग ली। TIME8 Madhya Pradesh के लिए ग्वालियर से हेमंत शर्मा की रिपोर्ट।
मैं हूँ सीमा वर्मा और आप देख रहे हैं TIME8 Madhya Pradesh. अगर अब तक आपने TIME8 Madhya Pradesh को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इसके साथ ही चैनल को लाइक, फॉलो और शेयर करना ना भूलें। हमें हमेशा इंतजार रहता है आपके कमेंट्स का।
ज्योतिरादित्य सिंधिया की कट्टर समर्थक इमरती देवी मास्क को लेकर बरत रही लापरवाही के चलते सिंधिया की नाराज़गी का शिकार हो गईं। सिंधिया की नाराज़गी को देखकर इमरती देवी ने कान पकड़कर हाथ जोड़कर सिंधिया से माफ़ी भी मांगी। दरअसल केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ग्वालियर पहुँचे थे। यहाँ उन्होंने मोती महल में अधिकारियों की बैठक ली। इसके बाद जब वे बैठक से बाहर निकले तो उन्होंने लघु उद्योग निगम के अध्यक्ष इमरती देवी को उनके मास्क के लिए टोक दिया। इमरती देवी ने जो मास्क लगाया हुआ था उसके बारे में टोकते हुए सिंधिया ने कहा कि यह मास्क ठीक नहीं है, आपको ऐसा दूसरा मास्क पहनना चाहिए। ये बात सुनकर इमरती देवी समझ गई कि ज्योतिरादित्य सिंधिया उनके मास्क को लेकर नाराज़ हैं। उन्होंने तुरंत ही ज्योतिरादित्य सिंधिया के सामने अपने दोनों कान पकड़कर माफ़ी मांग ली और हाथ भी जोड़ लिए। दरअसल बताया ये भी जा रहा है कि पिछले दिनों दतिया में इमरती देवी ने आम आदमी पार्टी द्वारा दिए गए मास्क को उनके सामने ही तुरंत कार से बाहर सड़क पर फेंक दिया था। इस खबर ने मीडिया में जमकर सुर्खियाँ भी बटोरी थी। इमरती देवी द्वारा मास्क को फेंके जाने की जानकारी सिंधिया को लगी तो सिंधिया ने इस पर अपनी नाराज़गी भी ज़ाहिर की और यही नाराज़गी ग्वालियर में एक बार फिर से देखने को मिल गई। लेकिन इमरती देवी ने बिना कोई मौका गवाए तुरंत सिंधिया से माफ़ी मांग ली। TIME8 Madhya Pradesh के लिए ग्वालियर से हेमंत शर्मा की रिपोर्ट।
मैं हूं सीमा वर्मा और आप देख रहे हैं TIME8MADHYAPRADESH। अगर अब तक आपने TIME8MADHYAPRADESH को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इसके साथ ही चैनल को लाइक, फॉलो और शेयर करना ना भूलें। हमें हमेशा इंतजार रहता है आपके कमेंट्स का।